नमस्कार दोस्तों, मैं MAYUR SURYAVANSHI आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम पढ़ने वाले हैं भारत के संवैधानिक इतिहास के विविध प्रश्नों के बारे में। ये ऐसे प्रश्न हैं जो बहुत सारी विधिक परीक्षाओं में पूछे गए हैं। कई हिंदी भाषी राज्य जैसे उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़, बिहार, झारखंड तथा राजस्थान की बहुत सारी सिविल जज और एपीओ की परीक्षाओं में कुछ प्रश्न आए हैं जो संविधान विषय के हैं। इन सभी प्रश्नों को हम पढ़ने वाले हैं आज, और ये सभी प्रश्न ऐसे प्रश्न हैं जो आपकी एमपीपीएससी के एग्ज़ाम्स में भी काम में आते हैं और विधिक परीक्षाओं में भी काम में आते हैं। तो क्लास स्टार्ट करते हैं दोस्तों। आपके सामने स्लाइड्स आएंगी और स्लाइड्स के अंदर आपको प्रश्न मिल जाएंगे, उनके कुछ ऑप्शंस होंगे और किस वर्ष ये प्रश्न पूछे गए हैं इसके बारे में भी जानकारी उसमें होगी। मैं आपको सही उत्तर बताऊंगा और उन सभी ऑप्शंस के ऊपर चर्चा करेंगे कि आखिर बाकी ऑप्शंस को अपन क्यों हटा रहे हैं। तो क्लास स्टार्ट करते हैं। जैसे कि पहला प्रश्न आपके सामने आ रहा है कि निम्न में से किसे शक्ति का सर्वोच्च स्रोत माना जाता है? भारत के सर्वोच्च न्यायालय को, या भारत की संसद को, या भारत के राष्ट्रपति को, या भारत के संविधान को? तो इस प्रश्न का उत्तर होगा कि डी ऑप्शन, भारत के संविधान को हम सर्वोच्च शक्ति का स्रोत मानते हैं। अब बात कर लेते हैं कि सर्वोच्च न्यायालय की। तो सर्वोच्च न्यायालय जो है हमारे पास शक्ति का तो स्रोत नहीं है, किंतु ये संविधान की व्याख्या करता है। संसद की बात करें तो संसद हमारे पास एक ऐसी संगठन है जो विधि निर्माण करती है। राष्ट्रपति जो हमारे पास एक सांकेतिक रूप से प्रधान के रूप में कार्य करता है, इसलिए ये भी शक्ति का स्रोत नहीं हो सकता। तो ऑप्शन डी इसका बेस्ट आंसर है। अगली बात करते हैं, निम्नलिखित में से किसने कहा है कि भारतीय संविधान एक सशक्त केंद्रीकृत प्रवृत्ति वाला परिसंघात्मक संविधान है? अब इसमें ज़्यादा समझने की आवश्यकता नहीं है, इसमें उस व्यक्ति का नाम पहचानना है हमें जिसने ऐसी बात करी है। तो यहाँ पर सर आइवर जेनिंग्स साहब ने ऐसा कहा है कि भारतीय संविधान एक सशक्त केंद्रीय प्रवृत्ति वाला परिसंघात्मक संविधान है। तो आंसर सी इसका सही होगा, आइवर जेनिंग्स। अच्छा, यहाँ पर जो डाइसी और व्हीलर हैं ये भी बहुत अच्छे थिंकर रहे हैं, इनके बारे में भी आगे प्रश्न आ जाएंगे। भारतीय संविधान सभा में महिला सदस्यों की कुल संख्या कितनी थी? तो ये भी एक संख्यात्मक प्रश्न है, यहाँ पर आंसर आएगा इसका ए कि भारतीय संविधान सभा में महिलाओं की कुल संख्या कितनी थी? दस थी। भारत के संविधान की आधारभूत संरचना के सिद्धांतों का तात्पर्य क्या है? तो अगर इसकी बात की जाए, ऑप्शन जैसे ए दे रहा है कि मूल अधिकारों को न कम किया जा सकता है और न ही उनको छीना जा सकता है। तो ठीक है कि ये आधारभूत संरचना के सिद्धांत का तात्पर्य क्या है, तो ये तो बिल्कुल नहीं लग रहा है। दूसरा ऑप्शन देख लेते हैं कि संविधान का संशोधन केवल अनुच्छेद 368 में निहित प्रक्रिया से ही किया जा सकता है, तो ये भी बेसिक स्ट्रक्चर नहीं लग रहा है।
संविधान की उद्देशिका का संशोधन नहीं किया जा सकता क्योंकि वह संविधान का भाग नहीं है और साथ ही वह संविधान की आत्मा को प्रतिबिंबित करता है। ये ऑप्शन भी सही नहीं लग रहा है। संविधान के कुछ लक्षण इतने अनिवार्य हैं कि उनका संशोधन नहीं किया जा सकता। हाँ, ये बात सही है कि हमारे संविधान के अंदर कुछ ऐसी आधारभूत संरचना और ऐसे कुछ आधारभूत तत्व हैं और जो उनको लक्षण भी कह सकते हैं जो अनिवार्य रूप से हैं, जिनमें हम बिल्कुल भी संशोधन नहीं कर सकते। यही हमारी आधारभूत संरचना के सिद्धांत के तहत आता है। तो आंसर डी सही है इसका। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संघवाद को सहयोगी संघवाद निम्नलिखित में से किसने कहा है? तो यहाँ पे आंसर आता है ग्रीनविली ऑस्टिन। ग्रीनविली ऑस्टिन ने भारतीय संघवाद को सहयोगी संघवाद कहा है। नेक्स्ट प्रश्न है, भारतीय संविधान के अनुसार निम्नलिखित में से कौन सर्वोच्च है? तो यहाँ पे अपन बात कर ही चुके हैं कि हमारे पास सर्वोच्च कौन सी चीज़ है, संविधान सर्वोच्च है। ना तो राष्ट्रपति सर्वोच्च होगा, ना सर्वोच्च न्यायालय, ना संसद। संसद की सर्वोच्चता ब्रिटेन में है और सर्वोच्च न्यायालय की जो सर्वोच्चता है वो हमारे यूएसए के संविधान में है, परंतु भारत के अंदर संविधान सर्वोच्च है। अगली बात कर लेते हैं, भारतीय संविधान में संशोधन द्वारा धर्मनिरपेक्ष तथा समाजवादी शब्द कब जोड़े गए और कहाँ जोड़े गए? तो जाहिर सी बात है कि ये जो शब्द हैं धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी, ये शब्द हमें हमारी प्रस्तावना में सुनने को मिलते हैं, क्योंकि चार ऑप्शन इसमें दिख रहे हैं कि प्रस्तावना, नीति तत्व, मूल अधिकार और उक्त सभी। तो मूल अधिकारों में धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द नहीं है। नीति निषेध तत्वों में भी हमें दोनों शब्द सुनने को नहीं मिलते। तो ऑप्शन ए बच जाता है यहाँ पर। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही होगा, क्योंकि हमने बयालीसवें संविधान संशोधन के माध्यम से 1976 में प्रस्तावना के अंदर कुछ संशोधन किया और धर्मनिरपेक्ष और समाजवादी शब्द को हमने जोड़ा। अगर आपको इन दोनों शब्दों की व्याख्या समझनी है कि क्या होता है ये, तो आप प्रस्तावना का डिटेल्ड वीडियो देख सकते हैं, उसमें बहुत विस्तार से इन दोनों शब्दों को समझाया गया है। आगे प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसने या किसके द्वारा भारत में द्वैत शासन, जिसको बोलते हैं डायआर्की, द्वैत शासन व्यवस्था स्थापित हुई थी? तो यहाँ पर जो इसका आंसर है वो है भारत सरकार अधिनियम 1919। हुआ ये था कि भारत सरकार 1919 के अधिनियम के द्वारा भारत में जो हमारे प्रांत थे उनमें द्वैत शासन की स्थापना तो हमने कर दी थी, और भारत सरकार अधिनियम जो 35 वाला आया, क्योंकि इसमें ऑप्शन 35 भी है, इसमें केंद्र में द्वैत शासन की व्यवस्था स्थापित की गई थी। अच्छा, अगर 1935 की बात करें तो इस अधिनियम के संघ संबंधी प्रावधानों के लागू न होने पाने के कारण ही हमने क्या करा था, इसकी स्थापना की जा सकी थी। तो कुल मिला के अगर सिंपल वे में बोलें तो किसके द्वारा द्वैत शासन स्थापित हुआ भारत में, तो 1919 के अधिनियम के द्वारा। और केंद्र में किस अधिनियम के द्वारा हुआ, तो 35 के द्वारा। ठीक है, तो दोनों चीज़ें आपको याद रखनी है, 35 भी और 19 भी।
अगला प्रश्न है, भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन एक संरक्षक न्यायालय का गठन किया गया था जो कहलाता था। अब कौन सा न्यायालय था 1935 के तहत संरक्षक न्यायालय? तो इसका आंसर है आपका उच्चतम न्यायालय, क्योंकि प्रीवी काउंसिल हमने बहुत पहले बना दिया था, 35 की बात चल रही है ये, तो यहाँ पे उच्चतम न्यायालय ही होगा। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के अधीन जो हमारे संघ तथा इसमें शामिल होने वाली जो इकाइयाँ हैं उनके बीच उठने वाले जितने भी विवाद हैं उनके निपटारे के लिए भारत में एक संघीय न्यायालय, जिसको हमने फेडरल कोर्ट कहा था, उसकी स्थापना भी की थी। इसे ही संघीय न्यायालय या संरक्षक न्यायालय भी कहा जाता है। तो 1935 में इसको संरक्षक न्यायालय कहा गया। अब बात करते हैं भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत कितने गवर्नर्स के प्रांत व मुख्य कमिश्नर के प्रांत मिलकर ब्रिटिश भारत का निर्माण करते थे। तो ये बहुत कॉमन सा फैक्टर है। तो यहाँ पे इसका आंसर आएगा कि 11 हमारे पास कमिश्नरी प्रांत थे और सॉरी ग्यारह गवर्नर प्रांत थे और सात कमिश्नरी प्रांत थे। तो भारत सरकार अधिनियम 1935 के अंतर्गत अगर कहें तो 11 हमारे पास गवर्नर्स के प्रांत हो गए, सात मुख्य कमिश्नर के प्रांत मिलकर पूरे एक ब्रिटिश भारत का निर्माण कर देते थे। अगला प्रश्न है संविधान सभा के सदस्य। अब यहाँ पे क्या है कि थे, ऐसा करके बता रहा है, तो जनता द्वारा सीधे चुने गए थे, तो जनता द्वारा सीधे बिल्कुल भी नहीं चुने गए थे ये, क्योंकि यहाँ पे जनता द्वारा प्रत्यक्ष चुनाव नहीं हुआ था। दूसरा प्रश्न दे रहा है क्या भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस द्वारा नामित थे? तो ऐसा भी नहीं है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस ने सभी को नामित किया हो, क्योंकि कुछ कुछ हमारे पास प्रतिनिधियों के रूप में भी आए थे। अगला है कि भारतीय राजकुमारों के प्रतिनिधि थे, तो ये भी पूरा हंड्रेड परसेंट सही नहीं है कि ये राजकुमारों के प्रतिनिधि थे। प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा चयनित थे, हाँ ये बात सही है कि जो भी हमारे संविधान सभा के सदस्य थे वो प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा चयनित हुए थे। तो इस प्रकार से हमारा एक डी ऑप्शन सही हो जाता है कि संविधान सभा के जितने भी सदस्य थे वो प्रांतीय विधानसभाओं द्वारा चयनित थे। ये आपके एमपी के एपीओ में पूछा गया था यह प्रश्न। अगला प्रश्न है भारतीय सभा का सॉरी संविधान सभा का गठन कब किया गया? संविधान सभा के बारे में अगर मैं आपको डिटेल में जाऊं ऑप्शन ना देखते हुए, तो संविधान सभा का गठन नॉर्मली 1946 में ही हुआ था और इसकी स्थापना की जो पहली बैठक थी 9 दिसंबर 1946 को हुई थी। दूसरी बैठक 11 दिसंबर को हुई थी और तीसरी बैठक ग्यारह तेरह दिसंबर को, दो दो दिन का गैप इसमें आएगा। और यहीं पे हमारे पास नेहरू जी का विश्वास प्रस्ताव आता है, उद्देश्य प्रस्ताव, और बहुत सारी बातें हैं। कुल मिलाकर अपन बात कर लेते हैं कि इसमें कुल जो है 359 सदस्य थे और इनमें से 292 ब्रिटिश भारत के प्रांतों में से और 93 ऐसे देशों से या ऐसी देशी रियासतों से आए थे जो उनका प्रतिनिधित्व करते थे। चार प्रतिनिधि जो थे वो ब्रिटिश भारत के मुख्य आयुक्ति प्रांत से चुनकर भी आए थे। अब बात करते हैं यहाँ पे कि संविधान सभा के बारे में कि डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा का आपने नाम सुना होगा, ये इसी दिन चुनकर आए थे और सच्चिदानंद सिन्हा को हमने अस्थायी अध्यक्ष भी चुना था, जबकि सच्चिदानंद सिन्हा की मौत हो जाती है। इसके कारण 11 दिसंबर 1946 को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का स्थायी सदस्य चुन लिया जाता है। तो इस प्रकार से आपकी संविधान सभा से कुछ भी अगर आए तो आपको 1946 से स्टार्ट करना है। अब बात करते हैं माउंटबेटन योजना के परिणाम स्वरूप अधिनियमित पारित किया गया था। तो कौन सा अधिनियम था जो माउंटबेटन योजना से आया था? तो सबसे अच्छा तरीका है माउंटबेटन योजना या मन बाटन योजना। मन बाटन योजना से कैसे याद रखेंगे? तो भारत पाकिस्तान का विभाजन हुआ था तो मन बट गए थे, एक मन भारत हो गया था, एक मन पाकिस्तान हो गया था। तो किस साल विभाजन हुआ था? 1919 में तो विभाजन हुआ नहीं, 35 में भी विभाजन नहीं हुआ, तो विभाजन हुआ था 47 में। तो इसका आंसर क्या होगा कि भारत स्वतंत्रता अधिनियम 1947। तो माउंटबेटन योजना के सुझावों और परिणाम स्वरूप भारतीय स्वतंत्रता अधिनियम 1947 ही पारित हो सकता है। तो आंसर हो गया इसका सी। बात करते हैं भारतीय संविधान सभा के पहले अध्यक्ष कौन थे? बहुत ही सिंपल है। तो यहाँ पे आपके अंबेडकर भी ऑप्शन में हैं, के एन काटजू भी हैं, राजेंद्र प्रसाद भी हैं। तो यहाँ संविधान सभा के पहले अध्यक्ष, अच्छा अस्थायी पूछता तो सच्चिदानंद सिन्हा थे और स्थायी पूछ रहा है तो राजेंद्र प्रसाद। तो यहाँ पे आपके स्थायी जो अध्यक्ष हैं वो 11 दिसंबर 1946 को राजेंद्र प्रसाद बने थे। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। इसके बात करते हैं अगले प्रश्न की। निम्न वर्णित में से किसकी सिफारिश पर संविधान सभा का गठन किया गया था? तो संविधान सभा किसके सिफारिश पे की गई होगी? तो क्रिप्स मिशन नहीं हो सकता, वेवल मिशन भी नहीं था, लॉर्ड माउंटबेटन की योजना भी नहीं थी। ये हुआ था कुल मिला के कैबिनेट मिशन प्लान के थ्रू। तो कैबिनेट मिशन प्लान के द्वारा ही भारत में संविधान सभा का गठन भी किया गया था। नेक्स्ट प्रश्न लेते हैं, निम्नलिखित में से कौन संविधान का मसौदा समिति, मसौदा मतलब ड्राफ्टिंग कमेटी या प्रारूप समिति का अध्यक्ष था? तो मोतीलाल नेहरू जी नहीं थे, मोहनदास करमचंद गांधी भी नहीं थे, सरदार पटेल भी नहीं थे। तो आंसर बचता है doctor B R Ambedkar. Doctor B R Ambedkar जो थे सात सदस्यीय मसौदा समिति के अध्यक्ष थे और इन्होंने ही संविधान का प्रारूप भी बनाकर प्रस्तुत किया। अगला आता है कॉन्स्टिट्यूशनल असेंबली, मतलब संवैधानिक सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो यहाँ पे इसके संविधान सभा के अध्यक्ष पिछली प्रश्न में आया था ये भारतीय संविधान सभा के पहले अध्यक्ष, तो यहाँ पे doctor Rajendra Prasad same answer है और तारीख भी वही रहेगी 11 दिसंबर 1946। संविधान बनने वाली ड्राफ्ट कमेटी के अध्यक्ष कौन थे? वही पूरा ड्राफ्ट वाला डॉक्टर बी आर अंबेडकर इसके अध्यक्ष थे। <clears throat> अब बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सर्वसम्मति से संविधान सभा का अध्यक्ष चुना गया था? तो वही इसका आंसर आ जाएगा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद सर्वसम्मति से चुने गए थे।
संविधान सभा के संवैधानिक परामर्शदाता कौन थे? तो संवैधानिक परामर्शदाता कई बार पूछा जाता है, यह प्रश्न एमपीपीएससी में पूछा जाता है, यूपीएससी में पूछा जाता है, साथ में आपके एमपीएसआई में पूछा जाएगा, यूपी, राजस्थान, बहुत सारी एग्जाम जहां कहीं पर भी संविधान का प्रश्न है तो ये प्रश्न आएगा और इसका आंसर लगाना है आपको बी एन राव। तो हमारे जो डॉक्टर बी एन राव है, श्री बी एन राव, ये संविधान के कॉन्स्टिट्यूशनल सलाहकार थे, संवैधानिक परामर्शदाता सलाहकार थे ये, और पहला प्रारूप भी इन्होंने ही बनाया था। तो बी एन राव का आप भूलिएगा मत। ड्राफ्टिंग कमेटी अलग चीज़ है, उन्होंने अलग ड्राफ्ट बनाया, पर इन्होंने कच्चा मसौदा बना के दिया था। अब बात करते हैं भारतीय संविधान की प्रारूपण समिति का अध्यक्ष, तो फिर वही आंसर है इसका, डॉक्टर बी आर अंबेडकर ही इसके अध्यक्ष होंगे। संविधान सभा की प्रथम बैठक, तो मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया था संविधान सभा की जो पहली बैठक थी वो 9 दिसंबर 1946 को हुई, दूसरी बैठक दो दिन बाद 11 दिसंबर 1946 को, और तीसरी बैठक जो है वो 13 दिसंबर 1946 को, जिसमें उद्देश्य प्रस्ताव पंडित जवाहरलाल नेहरू ने रखा था। अब बात कर लेते हैं संविधान सभा द्वारा विरचित भारत का संविधान अंतिम रूप से कब अंगीकृत एवं अधिनियमित किया गया। अगर आपने वीडियो देखा हो प्रस्तावना की पूरी विशेषताओं के बारे में, तो अंतिम रूप से मैंने समझाया था, इसमें तीन वर्ड थे, आत्मार्पित, अंगीकृत और अधिनियमित। इसकी जो डेट थी वहाँ पे दे रखी है 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास, तो उसका जो सी ऑप्शन है वो सही है। और वर्तमान में एक प्रश्न और आप यहाँ पे जान लीजिए कि 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को आज की तारीख में हम क्या मानते हैं, विधि दिवस के रूप में मनाते हैं। तो आपको विधि दिवस याद रखना है बहुत अच्छे तरीके से, और 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास तो आपको याद होना ही चाहिए। अब बात कर लेते हैं भारत में किस तारीख को प्रत्येक वर्ष विधि दिवस मनाया जाता है। तो अभी मैंने आपको बताया 26 नवंबर, क्योंकि इस दिन हमने संविधान को अंगीकृत किया था। क्लियर? तो आगे बढ़ते हैं। संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को स्वीकार किया, कब किया? तो आपका इसका आंसर आता है 22 जुलाई 1947। ठीक है, तो संविधान सभा ने राष्ट्रीय ध्वज तिरंगे को 22 जुलाई 1947 को स्वीकार किया था। ये बहुत ही कॉमन सा फैक्टर है, कई बार आप कंफ्यूज जाते हैं 50 लगाएं या 47 लगाएं, तो आपको इसमें 47 लगाना है, 47, कंफ्यूज नहीं होना है। अगला प्रश्न है विधिक सेवा दिवस। विधिक सेवा दिवस नॉर्मली राष्ट्रीय विधिक सहायता दिवस के रूप में हम इसको याद रखते हैं। तो राष्ट्रीय विधिक सहायता दिवस प्रतिवर्ष कब मनाएंगे? 9 नवंबर को मनाया जाता है। ठीक है, अब बात करते हैं संविधान सभा की प्रथम बैठक जो कि 9 दिसंबर 1946 को बुलाई गई थी, इसकी अध्यक्षता निम्नलिखित में से किसके द्वारा की गई थी? तो वही आपको पता है कि जो इसकी 9 दिसंबर वाली बताई थी तो एस सी सिन्हा या सच्चिदानंद सिन्हा, जो आपको नाम याद है, सच्चिदानंद सिन्हा ने इसकी अध्यक्षता की थी। अस्थायी अध्यक्ष थे ये इसके।
नेक्स्ट प्रश्न है, संविधान सभा के अध्यक्ष ने संविधान पर हस्ताक्षर किए निम्नलिखित में से किस तारीख को? तो तारीख आपको पता होनी चाहिए कि किस तारीख को साइन किए थे। तो विधि दिवस किस तारीख को मनाया था, उसी तारीख को हम साइन भी करेंगे। और इसी तारीख के दिन हम कुछ उपबंध भी लागी लागू करेंगे, जैसे नागरिकता हो गया, निर्वाचन हो गया, आपातकालीन व्यवस्था हो गई इत्यादि बहुत सारे शेष उपबंध, मतलब स्टार्टिंग में जो चार पांच उपबंध थे वो हमने लागू किए थे। बाकी हम 26 जनवरी 1950 को करेंगे। तो इसका आंसर आएगा 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास। तो इसमें आंसर कहाँ पर दिखा हुआ है, तो वो आपको दिख रहा होगा सी ऑप्शन पे 26/11/1949। तो 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को सभी ने साइन किए थे और संविधान को लागू मान लिया था। निम्नलिखित में से किस दिन पूरा संविधान प्रभावशील हुआ? अब वही मैंने आपको बताया कि 26 जनवरी 1950 को लागू होगा पूर्ण रूप से, तो तारीख ढूंढ लीजिए 26 जनवरी 1950 कौन से ऑप्शन में लिखी हुई है, ऑप्शन सी। तो 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान पूरी तरह से लागू हो गया था। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत के मूल संविधान में अनुच्छेदों एवं अनुसूचियों की संख्या क्या थी? तो आपको याद होना चाहिए 395 तो आपके पास क्या थे, अनुच्छेद थे, और अनुसूचियां पूछ रहा है तो आपके पास 8 अनुसूचियां थी, क्योंकि नौवीं अनुसूची हमने 1951 में पहले संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ी थी। तो आपके पास कुल 8 अनुसूचियां हैं और 95 अनुच्छेद। अब बात करते हैं भारतीय संविधान में कुल कितने अनुच्छेद हैं, तभी बताया 395। भारतीय संविधान सर्वप्रथम एक प्रमुख रूप से एक सामाजिक दस्तावेज है, यह कथन किसने कहा है? वापस लाइन में रिपीट कर देता हूँ, भारतीय संविधान सर्वप्रथम एवं प्रमुख रूप से एक सामाजिक दस्तावेज है। तो ये बात जो है हमारे एक ऑस्टिन साहब करके नाम आता है, ग्लेनविन ऑस्टिन। तो यहाँ पे आपको ऑप्शन कहाँ मिल रहा है, ये बी ऑप्शन में आपको नाम दिख रहा होगा। ग्लेनविन ऑस्टिन साहब ने कहा था कि भारतीय संविधान सर्वप्रथम एवं प्रमुख रूप से सामाजिक दस्तावेज है। तो ये प्रश्न जो है कई बार आपकी एग्जाम्स में पूछा जा सकता है। नॉर्मली अगर बात करें तो ये एमपीपीएससी में तो नहीं पूछा जाएगा, पर हाँ विधिक सेवाओं में ज़रूर पूछा जा सकता है। निम्नलिखित में से किस लेखक ने भारतीय संविधान को अर्ध परिसंघात्मक कहा है? ये ऐसा प्रश्न है जो यूपीएससी से लेकर एमपीपीएससी और सभी एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो इसका आंसर है professor K C Wheeler. Wheeler साहब ने अर्ध परिसंघात्मक इसको कहा है। ठीक है, तो अगर बात करें तो भारतीय संविधान अर्धसंघीय या अर्ध परिसंघीय, क्वासी फेडरल एक वर्ड लिखा है इन्होंने यूज़ किया है। तो के सी व्हीलर साहब कहते हैं मतलब एकात्मक राज्य है जिसमें संघात्मक तत्व भी सहायक रूप में दिखाई देते हैं, ऐसा कुछ कंसेप्ट है इसका। अगर आपको एक डिटेल में जानना है तो आप संघात्मक व्यवस्था इसको समझ सकते हैं, एक और वीडियो बना रखा है उसके माध्यम से। फिर भी अगर नॉर्मली जानना है तो मैं आपको बता देता हूँ कि अर्ध परिसंघात्मक कैसा होता है। कुल मिला के ऐसा एक एकात्मक राज्य जिसमें संघात्मक जो तत्व होते हैं वो तो शामिल होते ही हैं, साथ में संघात्मक राज्य के रूप में भी वो दिखाई देता है या एकात्मक तत्व के सहायक रूप में भी कहा जा सकता है। मुझे लगता है कि आपको इतनी आसानी से समझ में नहीं आएगा, ये थोड़ा कंसेप्ट थोड़ा डिटेल वाला है, तो आप डिटेल वीडियो देख लीजिएगा प्लीज़। आगे बढ़ते हैं। भारतीय संविधान की जो प्रणाली थी उसको वो क्या कहते हैं, संसदीय प्रणाली, अध्यक्षात्मक या राजतंत्रात्मक। तो दोस्तों बात करते हैं राजतंत्रात्मक प्रणाली के बारे में। राजतंत्रात्मक प्रणाली ब्रिटेन में चलती है क्योंकि वहाँ पे आज भी रानी का शासन है। अध्यक्षात्मक प्रणाली अमेरिका में चलती है क्योंकि वहाँ पर अमेरिका का राष्ट्रपति देश का अध्यक्ष होता है। और भारत में चलती है संसदीय प्रणाली क्योंकि यहाँ पर संसद का प्रभुत्व है। तो भारतीय संस जो प्रणाली है वो संसदीय प्रणाली है, ब्रिटेन में जो है वो अलग प्रकार की है। अब बात कर लेते हैं निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संसद की प्रमुख विशेषता नहीं है। दोस्तों विशेष रूप से ध्यान रखना, इसका आंसर कुछ भी हो पर आपको नहीं वर्ड पे फोकस करना है। जब कभी भी आप एग्जाम में नहीं वाला कोई भी प्रश्न देखें तो नहीं पे सबसे पहले गोला लगा लें, ताकि आप कभी भी ऑप्शन पढ़ के कंफ्यूज ना हो। तो प्रश्न फिर से पढ़ते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी एक भारतीय संविधान की प्रमुख विशेषता नहीं है? तो क्या-क्या विशेषताएं हैं? जैसे हमारा संविधान लिखित संविधान है और संविधान की सर्वोच्चता है, ये तो विशेषता है। परिसंकल्प संरचना, तो ये भी हमारे पास परिसंकल्प संरचना है। प्रतिबद्ध न्यायपालिका, नहीं, प्रतिबद्ध वर्ड समझ में नहीं आ रहा है तो ये आपका बिल्कुल भी नहीं हो। स्वतंत्र न्यायपालिका है, प्रतिबद्ध कैसे हो सकती है? शक्ति का वितरण, ये भी बिल्कुल हमारे पास है। तो अगर बात कर ली जाए कि भारतीय संविधान एक लिखित संविधान है तथा भारत की जो शासन प्रणाली है उसमें संविधान की सर्वोच्चता को माना गया है। भारतीय संविधान यद्यपि संघीय विधान या संघीय फेडरल Constitution है, परंतु विशेष परिस्थितियों में यह यूनिटरी या एकात्मक भी हो जाता है। अतः इसे परिसंघीय कल्पना या क्वासी फेडरल, जो कि हमारे केसी व्हीलर साहब कहते हैं, उस प्रकार का हो जाता है। भारतीय संविधान में शक्तियों का पृथक्करण, सेपरेशन ऑफ पावर भी है, यद्यपि उतना कठोर रूप से नहीं है जितना कि अमेरिका के संविधान में दिखाई देता है अपने को। इसके अतिरिक्त भारतीय संविधान की एक विशेषता स्वतंत्र न्यायपालिका, इंडिपेंडेंट जुडिशियरी। अतः यह कहा जा सकता है कि प्रतिबद्ध न्यायपालिका जो इसकी विशेषता में दिखा रहा है वो बिल्कुल भी ऑप्शन से मैच नहीं खा रहा है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से किस अभिलक्षण ने हमें इंग्लैंड, जिसको हम यूके कहते हैं, यूनाइटेड किंगडम, के संविधान से ग्रहण किया है, नहीं किया है? फिर से आप देखिएगा यहाँ नहीं वर्ड आ रहा है, तो ग्रहण नहीं किया है। तो यहाँ पे है संसद के दो सदन, संसदीय सरकार, उच्चतम न्यायालय। तो उच्चतम न्यायालय तो हमने यूएसए से लिया है, ठीक है। संसद के दोनों सदन भी हमने अलग जगह से लिए। अब बात कर लेते हैं संसदीय सरकार, तो ये हमने ब्रिटेन से लिए, उच्चतम न्यायालय नहीं लिया है। तो इसका आंसर यही होगा कि भारतीय संविधान में जो विद्यमान अभिलक्षण अभी जो दिखाई देते हैं उसमें दो सदन, संसदीय सरकार और संसद का विशेषाधिकार, ये तो हमने ब्रिटेन से ले लिए, परंतु जो हमारे पास उच्चतम न्यायालय है ये हमने यूएसए से लिया है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आ जाएगा यूएसए और सॉरी उच्चतम न्यायालय ऑप्शन सी।
अगले प्रश्न की बात करें तो संविधान के प्रबल केंद्रीय संघ की विचारधारा का उपबंध किया है। वापस से रिपीट करता हूँ, संविधान में प्रबल केंद्रीय संघ की विचारधारा का उपबंध लिया गया है। कहाँ से लिया गया है? ये लिया गया है कनाडा से। मतलब भारत की जो संघीय व्यवस्था है वो कनाडा से ली गई है। ठीक है, संघीय व्यवस्था के बारे में जानना है तो उसका एक पृथक वीडियो बना रखा है, उसको आप डिटेल में समझ सकते हैं। बहुत सारे देशों से तुलना करके बनाया गया है वीडियो। अगली बात करते हैं, भारत का संविधान है कैसा है आपका भारत का संविधान? तो आप सभी को पता है, ना तो वो ज़्यादा कठोर है और ना ही ज़्यादा लचीला है। तो भारत का संविधान आंशिक रूप से कठोर कह सकते हैं और आंशिक रूप से लचीला कह सकते हैं। और ये किसने कहा है? सर आइवर जेनिंग्स ने। आइवर जेनिंग्स के अनुसार एक और बात है कि भारत का संविधान विश्व का सबसे बड़ा संविधान है। अगली बात है, संसदीय शासन प्रणाली आधारित होती है। तो संसदीय शासन प्रणाली किस पर आधारित होगी? शक्ति के अविभाजीकरण पर, दूसरा ऑप्शन है शक्ति के पृथक्करण के सिद्धांत पर, न्यायिक स्वतंत्रता पर, या इनमें से कोई नहीं। तो जाहिर सी बात है, ऑप्शन देख के समझ में आ ही रहा है आपको कि संसदीय शासन प्रणाली का जो आधार है वो है आपका शक्ति का अविभाजीकरण। इस प्रणाली में क्या होता है कि कार्यपालिका का गठन विधायिका के सदस्यों से होता है तथा मंत्रिपरिषद जो है वो विधायिका, मतलब जिसको संसद कहते हैं, कि निम्न सदन के प्रति उत्तरदायी होती है। तो इसी को कहते हैं शक्ति का अविभाजीकरण। क्लियर? नेक्स्ट क्वेश्चन है, विधि प्रशासन की व्याख्या से संबंधित विधि शास्त्री हैं। तो यहाँ पे हमारे पास जो आंसर है वो है डाइसी। तो डाइसी ने विधि प्रशासन की व्याख्या की है और डाइसी के विधि प्रशासन की व्याख्या कहलाती है विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ। ठीक है, तो डाइसी को आप याद रखिएगा, विधि के शासन का सिद्धांत इन्होंने दिया था, रूल ऑफ लॉ। निम्नलिखित में से सर्वोपरि कौन सी चीज़ है? अगर भारत के संबंध में बात करें तो हमारे पास संसद सर्वोपरि नहीं है, हमारे पास राष्ट्रपति सर्वोपरि नहीं है, उच्चतम न्यायालय सर्वोपरि नहीं है। इन सभी ऑप्शन में जो सबसे सर्वोपरि दिख रहा है ऑप्शन बी है, क्योंकि हमारा संविधान सर्वोच्च है, सर्वोपरि है, सुपीरियर है, सुप्रीम है। अगला प्रश्न देखते हैं, भारतीय संविधान अवशेष शक्ति या अवशिष्ट शक्ति जो है वो सुरक्षित करता है कहाँ पर? तो यहाँ पर आपकी संघ की, राज्य की, संसद की या राष्ट्रपति की। तो जो अवशिष्ट शक्तियाँ हैं वो निहित है हमारे संघ में। तो भारत के संविधान के अनुच्छेद जो 248 है उसके अनुसार ये बताया गया है कि संघ की अवशेष जो शक्तियाँ हैं वो केंद्रीय सरकार में निहित होती है और उनके पास सुरक्षित रहती है।
अगली बात करते हैं भारत के संविधान में, अब यहाँ पे ऑप्शन दे दिए डायरेक्ट उन्होंने, नौ अनुसूचियाँ हैं, दस अनुसूचियाँ हैं, ग्यारह हैं या बारह हैं। अगर बात करें कि जब हमारा संविधान स्टार्ट हुआ था तो हमारे पास आठ अनुसूचियाँ थी। तो अगर कहा जाए कि भारत के मूल संविधान में कितनी अनुसूचियाँ थी तो आठ अनुसूचियाँ थी, जबकि वर्तमान में कितनी हो गई हैं, बारह हो गई हैं। तो इसमें पहली बात आपको बता दी जाए कि जो भूमि सुधार संबंधी जितना भी विधेयक आए थे उनको संरक्षण प्रदान करने के लिए क्या करा था 1951 में, ठीक है, 1951 में नौवीं अनुसूची प्रथम संविधान संशोधन के माध्यम से जोड़ दी थी। इसके बाद हमने क्या करा 1984 में, वर्ष कौन सा आ गया, 1984 में दल बदल संबंधी कानून बनाने के लिए दसवीं अनुसूची जोड़ दी गई। अच्छा, दसवीं को याद करने का तरीका है दो पंजे दस, गुणा करते हैं या पाँच दूनी दस, तो दसवीं अनुसूची बावनवें संविधान संशोधन द्वारा जोड़ी गई थी, बावन फिफ्टी टू, तो पाँच दूनी दस आपको याद रह जाएगा। अब बात करते हैं पंचायती राज संस्थाओं के संबंध में हमने ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी जो कि तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम 1973 द्वारा जोड़ी दी गई थी। रिपीट कर देता हूँ, 1973 में एक संविधान संशोधन हुआ जिसका नाम हमने तिहत्तरवां संविधान संशोधन रखा और इसके माध्यम से हमने पंचायती राज संस्थाओं को वैधानिक दर्जा देने के लिए ग्यारहवीं अनुसूची बनाई। इसी साल हमने क्या काम करा कि 1974 में हमने क्या करा, एक चौहत्तरवां संविधान संशोधन अधिनियम किया और नगर निकायों के संबंध में बारहवीं अनुसूची को जोड़ दिया हमने। तो इस प्रकार से हमारे पास आज की तारीख में बारह अनुसूचियां हो गई हैं। क्लियर? और आपको अनुसूचियों के बारे में अगर पृथक जानकारी चाहिए कि पहली में क्या है दूसरी में क्या है, तो उसका एक पृथक वीडियो भी बना के रखा हुआ है। तो आगे बढ़ते हैं। भारत के संविधान के बारे में यह किसका कथन है कि संविधान ऐसी शासन पद्धति की स्थापना करता है जो लगभग परिसंकल्प या परिसंघकल्प है। अब इसका वही आंसर आ जाता है कि प्रसिद्ध के सी व्हीलर साहब जो हैं वो भारतीय संविधान को क्या कहते हैं, क्वासी फेडरल। थोड़ी देर पहले बोला था परिसंघात्मक, तो ये वही परिसंघकल्प या परिसंघात्मक वर्ड वही है। तो के सी व्हीलर इसका आंसर होगा। इन्होंने क्वासी फेडरल कहा है, मतलब कि हम सामान्य रूप से तो राज्य में अलग सरकार चलाते हैं, केंद्र में अलग सरकार चलाते हैं, पर आपातकाल की स्थिति होती है तो हमारी केंद्र की सरकार काम करती है। तो ये क्वासी फेडरल है, परिसंघात्मक। बहुत आसान शब्दों में समझाने का प्रयास कर रहा हूँ, समझ में आया होगा। अब बात करते हैं अगले प्रश्न की। भारतीय संविधान में एकात्मक राज्य जिसमें संघात्मक तत्व सहायक रूप में, न कि संघात्मक राज्य जिसमें एकात्मक तत्व सहायक कहे जा सकते हैं का प्रावधान है। अच्छा, एक्चुअली दोस्तों मैं आपको एक और बात बता दूं, जब भी कुछ ऐसा टिपिकल प्रश्न आए आपके सामने, जैसा अभी आपको लग रहा होगा कि क्या हिंदी है ये, तो इसको पढ़ने का एक बहुत आसान तरीका है कि आप रुक रुक के पढ़ें। जैसे भारतीय संविधान में एकात्मक राज्य, यहाँ तो समझ में आ गया कि भारतीय संविधान में एकात्मक राज्य, जिसमें जिसमें क्या बात कर रहा है, संघात्मक तत्व सहायक रूप में। अब संघात्मक तत्व सहायक रूप में क्या है, न कि संघात्मक राज्य जिसमें एकात्मक तत्व सहायक कहे जा सकते हैं का प्रावधान है। यह कथन किसने कहा है? तो ये कथन जो है हमारे प्रोफेसर के सी व्हीलर का ही है, क्योंकि के सी व्हीलर साहब ने क्वासी फेडरल का सिद्धांत दिया है और उसी में उन्होंने कहा था ये कि भारतीय संविधान में एकात्मक राज्य के संघात्मक तत्व दिखाई देते हैं सहायक रूप में। ठीक है, वही एकात्मक और संघात्मक, जब आपके पास नॉर्मल है तो आप संघात्मक हो और जब कोई विशेष परिस्थिति हो तो एकात्मक हो। नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। कार्यशील परिसंघ के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक न्यूनतम आज्ञापक अपेक्षा है? तो आज्ञापक अपेक्षा क्या करता है यहाँ पे, तो सारे ऑप्शन देखने पड़ेंगे इसमें। संसद के उच्च सदन में राज्यों का प्रतिनिधित्व होना चाहिए, आ, नहीं, क्योंकि कार्यशील परिसंघ के लिए निम्नलिखित में से कौन सी एक न्यूनतम आज्ञापक अपेक्षा है, मतलब कौन सी बात इसमें बहुत ज़रूरी है। तो संसद के लिए उच्च सदनों में राज्यों का प्रतिनिधित्व होना चाहिए, तो होता ही है। न्यायिक पुनर्वलोकन ये भी है ही सही हमारे पास। और राष्ट्रीय एवं राज्य इन दोनों स्तरों की सरकारों के बीच विधिक शक्तियों का वितरण ये भी होता है, जिसमें इन सरकारों की अपने अपने क्षेत्रों में स्वाधीनता सुरक्षित रहे, ये भी होता है। नेक्स्ट, राष्ट्रीय एवं राज्य इन दोनों स्तरों पर सरकारों के बीच विधायी एवं प्रशासनिक शक्तियों का वितरण, जिसमें सरकार की शक्तियों का स्वाधीन किंतु सहायकार युक्त प्रयोग सुनिश्चित हो। ये ऐसा नहीं होता। अब मैं इसका डिस्क्रिप्शन थोड़ा सा आपको बता देता हूँ कि आपको प्रश्न समझ में थोड़ी समस्या आई होगी। तो इसको ऐसा समझ सकते हैं कि किसी भी कार्यशील परिसंघ के लिए न्यूनतम आज्ञापक आदेश या अपेक्षा यही है कि उसमें राष्ट्रीय एवं राज्य दोनों स्तरों पर सरकारों के मध्य विधायी, प्रशासनिक एवं वित्तीय शक्तियों को सुनिश्चित रूप से विभाजित और पृथक्करण हो, फिर भी उनमें पारस्परिक सहयोग या म्यूचुअल कोऑपरेशन की जो भावना है वो होनी चाहिए। एक प्रतिद्वंद्विता जिसको कंपटीशन की भावना कहते हैं, जिसमें कि सरकार की शक्तियों को स्वाधीन इंडिपेंडेंट रूप से किंतु सहकारयुक्त कोऑपरेटिव प्रयोग सुनिश्चित हो सके, तो ये चीज़ कहलाती है आपकी न्यूनतम आज्ञापक। तो इसका जो ऑप्शन बी है वो सबसे सटीक होगा, क्योंकि राज्य के दोनों स्तरों के बारे में बात कर रहा है और दोनों में विधायी बताना चाह रहा है ये, क्योंकि न्यायिक पुनर्वलोकन राज्य के इस परिसंघ से कोई लेना देना नहीं है। संसद के उच्च सदन में राज्यों का प्रतिनिधित्व ये भी परिसंघात्मक व्यवस्था को नहीं दर्शाता है। राज्य एवं राज्य दोनों स्तरों की सरकारों के बीच विधिक शक्तियों का वितरण ये भी विधिक शक्तियों का वितरण नहीं दर्शाता है, पर ये जो ऑप्शन बी है ये दिखाता है कि परिसंघ के बीच में कैसा क्या रिलेशन है। आगे की बात करते हैं।
निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। जैसे कि मैं आपके सामने कुछ कथन दूंगा, इनमें से कौन से सही हैं या कौन से गलत हैं ये अपने को निकालना है। तो बात कर लेते हैं कि अलिखित संविधान है भारत का, वो हमारे पास तो लिखित है, तो ऑप्शन एक तो गलत हो ही गया। तो हमारे पास लिखित है तो ऑप्शन जो दो है वो तो सही सिद्ध हो ही रहा है। तीसरा देखते हैं, मुख्यतः भारत सरकार अधिनियम 1935 पर आधारित है। तो जाहिर सी बात है लगभग 250 जो प्रावधान थे वो हमने ऐसे कैसे यहाँ से उठा लिए थे। तो एक, दो और तीन, इनमें से दो और तीन सही हैं, तो कौन से ऑप्शन में दिख रहे हैं? ऑप्शन बी में दो और तीन सही हैं, तो इसका ऑप्शन बी सही होगा। अब बात कर लेते हैं प्रोफेसर के सी व्हीलर ने क्या कहा है। तो उन्होंने कहा था कि हमारा संविधान अधिकतम है, क्या है? तो संघीय संरचना है, अर्ध संघीय है, कमज़ोर है या कठोर है। तो अब तक आप समझ चुके हैं कि इसमें से हम लोगों ने संघीय नहीं कहा, कमज़ोर नहीं कहा, कठोर नहीं कहा, उन्होंने कहा है क्वासी फेडरल। क्वासी फेडरल मतलब अर्ध संघीय। तो अर्ध संघीय संविधान के रूप में हमारे के सी व्हीलर साहब ने बताया है। तो आपको सभी को लग रहा होगा कि यहाँ पे के सी व्हीलर बहुत बार आ रहा है, तो जाहिर सी बात है के सी व्हीलर साहब को आपको पढ़ना चाहिए क्योंकि इनके बारे में बहुत सारे प्रश्न बनते हैं। नेक्स्ट प्रश्न है, भारत का संविधान परिसंघीय क्वासी फेडरल प्रकृति का है क्योंकि, अब इसमें ऐसा क्यों है तो इसको मैं डायरेक्ट बता दूं कि इसमें हमारे पास संघ और राज्यों के बीच जो है शक्तियों का विभाजन होता है। ठीक है, तो संघ राज्य क्षेत्रों के बीच में जब हम शक्तियों का विभाजन करते हैं तो यही हमारा क्वासी फेडरल परिसंघीय प्रकृति को दिखाता है। तो इसका ऑप्शन सी सही होगा कि भारतीय संविधान जो है वास्तविक रूप में एक संघात्मक प्रकृति फेडरल नेचर का है, किंतु क्योंकि इसमें एक संघ है और इसमें राज्यों के मध्य शक्तियों का विभाजन भी है एवं ये बहुत अच्छे से वेल डिफाइंड है, वेल परिभाषित है, तो दोनों अपने अपने क्षेत्रों में मतलब राज्य और जो केंद्र है वो दोनों अपने अपनी शक्तियों को स्वतंत्रतापूर्वक भी प्रयोग करते हैं। जैसे हमारे पास केंद्र में अलग सरकार है, राज्य में अलग सरकार है। ये केवल कतिपय या कतिपय जैसे कि हम कुछ स्पेशल कंडीशन में ही, विशेष परिस्थितियों में ही क्या होता है, यूनिटरी फॉर्म में आ सकता है या एकात्मक रूप धारण करता है। जैसे युद्ध हो गया तो हमारे यहाँ केंद्र सरकार की ही चलेगी, राज्य सरकार की नहीं चलेगी। ठीक है, तो इस प्रकार से हमारा संविधान है जिसको आप परिसंघीय कहते हैं। अब बात करते हैं परिसंघीय, अगला प्रश्न देख लेते हैं। कथन ए कह रहा है कि परिसंघ में केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा होता है। परिसंघ में केंद्र तथा राज्यों के बीच शक्ति का बंटवारा होता है, होता है। ठीक है, आर क्या कह रहा है इसका दूसरा कि विधान किसी अन्य विधानमंडल को दिए गए विषय का अनुषांगिक रूप से अतिक्रमण करने के कारण ही विधि विरुद्ध नहीं हो जाता। मुझे लग नहीं रहा है कि ए और आर का कोई आपस में संबंध लग रहा है। ठीक है, तो आ, ये दोनों बिल्कुल अलग अलग बातें चल रही हैं। जैसे कि इसमें पहला ऑप्शन दे रहा है ए और आर दोनों सही हैं, तो सही तो दोनों हैं ही सही, परंतु ए आर का सही स्पष्टीकरण है या नहीं ये देखते हैं। ऑप्शन किसमें स्पष्टीकरण सही नहीं है, तो इसका ऑप्शन बी जो दिखा रहा है कि स्पष्टीकरण सही नहीं है। अब मैं आपको थोड़ा समझा देता हूँ इसको कि परिसंघीय व्यवस्था के अंतर्गत, ये तो आपको समझ में आ ही गया है, क्वासी फेडरल है, केंद्र और राज्यों के बीच में शक्ति का विभाजन एक अनिवार्य विशेषता होता है। इसी प्रकार एक विधान किसी अन्य विधानमंडल को दिए गए विषयों का आनुषंगिक रूप में अतिक्रमण करने के कारण ही विधि विरुद्ध नहीं हो जाता। यह कथन भी सही है, क्योंकि यह कथन जो है वो तत्व और सार के सिद्धांत, doctrine of pith and substance, आप आगे पढ़ेंगे इस को, उस पर आधारित है। तो इस प्रकार से हमारा जो ये है दोनों कथन तो सही है, परंतु इन दोनों का आपस में कोई रिलीवेंसी नहीं है। ठीक है, नेक्स्ट प्रश्न की बात करते हैं। यह कहा जाता है कि भारतीय संविधान का ढांचा कैसा है? तो विशुद्ध रूप से संघात्मक बिल्कुल भी नहीं, क्योंकि हम परिसंघात्मक हैं। स्वरूप में एकात्मक और आत्मा में संघात्मक, तो ये भी जम नहीं रहा है। एकात्मक तो ये बिल्कुल भी नहीं जम रहा है। ऑप्शन ए जो है वो कहता है कि स्वरूप में संघात्मक, तो हमारी डिज़ाइन जो है वो ऐसी दिखती है कि हम संघात्मक हैं। कोई भी अगर भारत को बाहर से देखता है तो ये देखता है कि एक केंद्र सरकार है, एक राज्य सरकार है, अलग स्टेट है और राज्यों की अलग अलग प्रकार की राज व्यवस्था है। तो स्वरूप में तो हम संघात्मक दिखते हैं, केंद्र अलग है, राज्य अलग है। परंतु अगर उसकी आत्मा की बात करें तो आत्मा के लेवल पे हम एकात्मक हैं। जब भी कोई विपदा आएगी तो भारत एक स्वरूप धारण कर लेता है। ठीक है, तो इसका ऑप्शन ए सही है। अच्छा, ऑप्शन सी आपको कंफ्यूज करने के लिए था कि स्वरूप में एकात्मक और आत्मा में संघात्मक। ठीक है, तो कंफ्यूज मत होना, ए ऑप्शन ही इसका सही है। तो ये जो है एस आर बोइम बनाम भारत संघ के मामले में उच्चतम न्यायालय ने ये अभिमत से व्यक्त किया था कि भारतीय संविधान जो है एक परिसंघीय संविधान है और परिसंघवाद संविधान का आधारभूत ढांचा भी है। ठीक है, तो ये भी आप याद रखना, एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ का केस। ठीक है, अब बात करते हैं एस आर बोम्मई बनाम भारत संघ के निर्णय में सर्वोच्च न्यायालय के अनुसार भारत का संविधान कैसा है, अभी आपको बताया, तो ये आपका है संघात्मक है। ठीक है, अर्धसंघात्मक नहीं बता रहा है, ये सहकारी संघ नहीं बता रहा है। तो एस आर बोम्मई के बाद में निर्णय दिया है सर्वोच्च न्यायालय ने कि भारत का संविधान एक संघात्मक संविधान है। ठीक है, तो नेक्स्ट अपन देखते हैं 53 वाला कि इसमें कुछ एक सूची दे रखी है, आपके सामने आ रही होगी। गणराज्य दे रखे हैं, इधर पंथ निरपेक्ष है, लोकतंत्रात्मक है। सामने इसमें ऑप्शन दे रखा है राष्ट्राध्यक्ष अनुवांशिक राजा नहीं है। तो गणराज्य में ऐसा ही होता है कि वहाँ पे किसी पंथ निरपेक्ष तो किसी धर्म को राजधर्म के रूप में मान्यता नहीं देता, तो ये भी पंथ निरपेक्ष में सही है। लोकतंत्र की बात करें तो यहाँ पर सरकार का ऐसा स्वरूप जो जनता की इच्छा से प्राधिकृत प्राप्त करता है, ये भी सही है। तो ए का एक है, बी का दो है, सी का तीन है। तो ऑप्शन कहाँ मैच कर रहा है? ऑप्शन ए ही मैच कर रहा है, एक दो तीन। कंटिन्यू, आगे बढ़ते हैं। भारत में संविधान के संघीय प्रणाली की सरकार की आधारशिला क्या है? तो संघीय प्रणाली की आधारशिला का अनुच्छेद ढूंढना है। तो यहाँ पर आपका अनुच्छेद चौहत्तर एक नहीं है, पिचहत्तर तीन, इसका आंसर है सेवेंटी फाइव थ्री कि भारतीय संविधान की जो संसदीय प्रणाली है उसके आधारशिला का जो है आर्टिकल सेवेंटी थ्री का भाग तीन, ये बताता है कि भारत की किस प्रकार की आधारशिला है। ठीक है, इसको हम संविधान का जब भाग पाँच पढ़ेंगे उसमें बहुत डिटेल में पढ़ लेंगे। आगे बात करते हैं, सूची एक और सूची दो के मिलान को देख लेते हैं फिर से। तो यहाँ पे आपकी समवर्ती सूची, तो समवर्ती सूची आपने कहाँ से ली है? तो इधर ऑप्शन में दिख रहा होगा, तो समवर्ती सूची हमने ऑस्ट्रेलिया से ली है, तो इसका चार मिला लीजिएगा। विधि का शासन, तो विधि का शासन हमने जापान से लिया है कि ब्रिटेन से लिया है? तो रूल ऑफ लॉ हमने जो लिया है, विधि का शासन, वो हमने जापान से लिया, सॉरी ब्रिटेन से लिया है। और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, अच्छा दोनों में कंफ्यूज नहीं होना है क्योंकि विधि का शासन, विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये कंफ्यूजन करता है। तो मैं आपको एकदम डिटेल में बता देता हूँ। विधि का शासन, रूल ऑफ लॉ, तो ये तो ब्रिटेन से आ गया। विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया, ये आर्टिकल इक्कीस है कुल मिला के, कि किसी व्यक्ति को अगर उसके प्राण से अलग करना है तो विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया से करेंगे, तो ये जापान के संविधान से आई है। और बच रहा है आपका राज्य का नीति तत्व, तो आयरलैंड से लिया है। तो ऑप्शन कहाँ से मिलाएंगे आप? तो इसका ऑप्शन डी हो जाएगा, जिसमें समवर्ती सूची ऑस्ट्रेलिया से, मतलब ए का चार, फिर बी का तीन, मतलब विधि का शासन जो है वो ब्रिटेन से, फिर तीन का दो राज्य के नीति तत्व आयरलैंड से, और विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जापान से। तो याद रखना ये सभी एग्जाम्स में काम की चीज़ है। ये एम पी पी एस सी में पूछा जा सकता है, एस आई में पूछा जा सकता है, साथ में आपका यू पी एस सी में भी पूछा जा सकता है, और बहुत सारी कॉम्पिटिशन एग्जाम जिसमें संविधान आ रहा है वहाँ पे ये पूछा जाएगा। अब बात करते हैं भारतीय संविधान में कौन से भाग शांतिमय सामाजिक क्रांति के लिए प्रति संविधान निर्माताओं की प्रतिबद्धता दर्शाई करते हैं। तो ये बताता है कि शांतिमय सामाजिक क्रांति, तो कुल मिला के अगर हमको किसी प्रकार का कोई भी राज्य के खिलाफ आंदोलन करना है तो शांतिमय ही करना पड़ेगा। तो हमें प्रस्तावना भी इस प्रकार की पावर देती है, मूल अधिकारों के संबंध में भाग तीन भी देता है, और नीति निषेध तत्व भी इस प्रकार की पावर देता है। ठीक है, कि आप क्या कर सकते हैं, शांतिपूर्ण रूप से, निरायुध रूप से सम्मेलन कर सकते हैं, किसी प्रकार का कोई संगोष्ठी कर सकते हैं, क्रांति कर सकते हैं कुल मिला के। तो इसका आंसर हो जाएगा डी। सभी चीज़ें बता रही हैं ये आपको।
अब बात करते हैं सूची एक और सूची दो का मिलान फिर से आ जाता है, तो इसका जो अब देख लेते हैं आपातकाल। आपातकाल जो है हमने जर्मनी से लिया था, ठीक है। जर्मनी के संविधान को हम वाइमर गणतंत्र कहते हैं और 1946 में शायद ही बना था, एग्जैक्ट मुझे याद नहीं आ रहा है, परंतु हाँ 1946 ही होगा। तो आपातकालीन उपबंध हमने जर्मनी के वाइमर गणतंत्र से लिए हैं। अब बात करते हैं मूल अधिकार की, तो मूल अधिकार जो है बी का तीन लगभग लग रहा है, तो मूल अधिकार हमने यूएसए से ही लिए हैं। और संसदीय प्रणाली जो है हमने ब्रिटेन से ली है। और नीति तत्व, नीति तत्व जो हमने आयरलैंड से लिए हैं। हमारे भारतीय संविधान में भाग जो 18 है वो आपात उपबंध बताता है, मूल अधिकार भाग तीन में है, संसदीय प्रणाली जो है हमारे पास भाग पाँच के अंतर्गत आती है और राज्य के नीति निर्देशक जो तत्व हैं वो भाग चार में आते हैं। तो इस प्रकार से आप समझ सकते हैं। अगला प्रश्न है आपका, संघ का अति महत्वपूर्ण अभिलक्षण क्या है? तो सबसे अच्छा जो आपका संघ का लक्षण होता है वो होता है शक्ति का विभाजन, ठीक है। तो यहाँ पर आपके पास भारत संघ का जो अति महत्वपूर्ण अभिलक्षण है वो है शक्तियों का विभाजन, डाइवर्जन ऑफ पावर, ठीक है। अच्छा, डाइवर्जन ऑफ सेपरेशन, तो यहाँ पे डाइवर्जन यूज़ किया है हमने, शक्तियों का विभाजन। इसमें संघ तथा राज्यों की विधायी शक्तियों को तीन सूचियों, क्योंकि हमने आपने सुना होगा सातवीं अनुसूची, उसमें संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची में हमने इसको बांट रखा है। इसमें संघ सूची में 97 विषय हमने किसको दे रखे हैं? संघ को, केंद्रीय सरकार को। वहीं हमने राज्य सूची के विषय में लगभग छाछठ जो विषय हैं वो हमने किसको दे रखे हैं? राज्य को या राज्य की सरकारों को। और कुछ 47 लगभग ऐसे विषय हैं जिसको हमने समवर्ती सूची में डाला है, जिसमें राज्य और केंद्र दोनों ही जो है विधि बना सकते हैं। तो संघ का अति महत्वपूर्ण अभिलक्षण जो निकल के आता है वो आता है शक्ति का विभाजन। पृथक्करण होता है मतलब अलग अलग, हमने विभाजन किया है, डाइवर्जन किया है, ठीक है। तो विभाजन और पृथक्करण में आप कंफ्यूज ना हो। अगला प्रश्न है भारतीय संविधान के अंतर्गत संप्रभुता। तो संप्रभुता आपको प्रस्तावना में मिलती है कि हम भारत के लोग, क्या वर्ड है? हम भारत के लोग, ना कि वहाँ पे हम भारत का राष्ट्रपति या हम भारत की संसद या हम भारत की कार्यपालिका न्यायपालिका। तो आंसर आपको समझ में आ ही गया होगा, ज़्यादा बोलने की आवश्यकता नहीं है। अगली बात करते हैं निम्नलिखित में से कौन सी शक्ति के स्रोत के रूप में सर्वोच्च है। तो यहाँ पे फिर वही आता है, शक्ति कहाँ से मिलेगी। तो हमारे पास सुप्रीम कोर्ट का जो आर्टिकल है 124, तो 124 से लेकर 147 तक तो हमारे सुप्रीम कोर्ट को पावर मिलती है संविधान से। भारत की संसद को 79 से लेकर दो सौ, एक सौ बाईस तक पावर मिलती है। राष्ट्रपति को 52 से लेकर सेवेंटी जो हमारे पास है सेवेंटी सेवन, सेवेंटी एट तक हमारे पास यहाँ तक राष्ट्रपति के प्रावधान चलते हैं, तो उसका पूरा सेगमेंट है। तो कुल मिला के भारतीय संविधान जो है वो इन सबको पावर दे रहा है। तो एटलास्ट शक्ति का स्रोत कौन हो गया? भारत का संविधान। तो इस प्रकार से दोस्तों हमने आज पढ़ा है भारत के जो संवैधानिक विकास था या जो संवैधानिक इतिहास था और उसके बारे में बहुत सारे प्रश्न पढ़े हैं। अगले हम लेक्चर में पढ़ेंगे उद्देशिका के बारे में कि प्रस्तावना से कौन-कौन से प्रश्न आते हैं। तब तक के लिए जुड़े रहिए हमारे साथ। धन्यवाद।